इस हफ्ते उत्तराखंड काफी चर्चा में रहा, काफी हेडलाइंस में रहा। उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर पुष्कर सिंह धामी बड़े गर्व से बताते हुए कि उनका स्टेट पहला स्टेट होगा जिसने uniform civil code independent India में इंप्लीमेंट किया है। लेकिन गौरतलब यह बात है कि उन्होंने यह बात भी ऐड की कि इस लेजिस्लेशन से किसी भी ट्रेडिशन, कस्टम, किसी भी रिलीजन का, कास्ट का या सेक्ट का ट्रेडिशन या कस्टम वो डैमेज नहीं होगा, वो हर्ट नहीं होगा, उसको चेंज नहीं किया जाएगा। तो सबसे पहला सवाल तो यह उठता है कि ये जो Uniform Civil Code लाया गया है उत्तराखंड में पहली बार इंडिपेंडेंट इंडिया में, ये क्या सच्ची में यूनिफॉर्म है या इसमें पॉलिटिक्स ज्यादा है, पॉलिसी कम है? क्या ये प्रोग्रेसिव है, क्या ये रिग्रेसिव है, क्या ये कम्युनल इन नेचर है? DESHBhakt के आज के एपिसोड में थोड़ा डीप डाइव करेंगे, थोड़ा सा पता करेंगे कि भाई बैकग्राउंड क्या है Uniform Civil Code का, थोड़ा बैकग्राउंड समझना जरूरी है। प्रोविजंस क्या है जो उत्तराखंड में UCC लाया गया है, गुड पॉइंट्स क्या है, बैड पॉइंट्स क्या है, इसको अपोज क्यों किया जा रहा है, कितना यूनिफॉर्म है और इससे आगे क्या, उत्तराखंड के बाद क्या मध्य प्रदेश, उसके बाद क्या गुजरात, उसके बाद रेस्ट ऑफ इंडिया।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
शुरुआत करते हैं कुछ बेसिक्स के साथ, क्योंकि यह समझना जरूरी है, नहीं तो बहुत लोग इसका हवा बना देते हैं। बेसिकली अगर आप क्रिमिनल और सिविल कोड की बात करो, दो किस्म के कोड होते हैं। क्रिमिनल कोड क्या होता है? क्रिमिनल कोड माने असॉल्ट, मर्डर, किडनैपिंग, थेफ्ट। अलग-अलग कम्युनिटी अगर ये कोई काम करे, ऐसा कोई क्रिमिनल एक्ट करे, तो उनके ऊपर रूल्स जो लागू होंगे वो सेम है। तो इंडिया में यूनिफॉर्म क्रिमिनल कोड पहले से ही है। अब आते हैं सिविल कोड पर। प्रॉपर्टी लॉ हो गए, कॉन्ट्रैक्ट्स हो गए, एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट्स हो गए, sale purchase, rent, lease, deeds, family law, शादी, डिवोर्स, ये सब आते हैं सिविल लॉ में। इंडिया में ऑलरेडी Uniform Civil Code है कुछ हद तक। अगर आप प्रॉपर्टी की बात करें, कॉन्ट्रैक्ट्स की बात करें, इसमें आपका मजहब मैटर नहीं करता है, इसके लिए यूनिफॉर्म लॉज ही हैं। लेकिन जहां तक फैमिली लॉज की बात आती है, वहां यूनिफॉर्मिटी नहीं है। फैमिली लॉ यानी शादी हो गई, तलाक हो गया, मेंटेनेंस हो गया, अडॉप्शन हो गया, सक्सेशन हो गया, इनसे जो जुड़े लॉज हैं वो यूनिफॉर्म नहीं है पूरे देश में। Uniform Civil Code का मुद्दा इन्हीं फैमिली लॉज के बारे में है कि फैमिली लॉज को यूनिफॉर्म बनाया जाए। एक ही देश है तो एक ही लॉ होना चाहिए, सारे citizens, one nation one law on one citizenry. अगर आप डेफिनेशन पर जाएं तो Uniform Civil Code या UCC का जो लीगल डेफिनेशन होता है वो ये है, a same framework that would apply to all citizens of India regardless of their religion, community, race, sex or caste. UCC would cover areas like marriage, divorce, maintenance, inheritance, adoption and succession of property. तो ये तो हो गया लीगल डेफिनेशन, लेकिन बाय द बुक तो कहां चलती है पूरी दुनिया। तो अब समझते हैं इसमें जो कॉम्प्लिकेशंस हैं। सबसे पहले समझते हैं कि हिंदू कम्युनिटी में रिफॉर्म कैसे हुआ। आजादी के बाद अंबेडकर और नेहरू दोनों चाहते थे कि देश में Uniform Civil Code ही आए। Directive principles of state policy में आर्टिकल 44 में ये इसकी मंशा साफ दिखती है कि भाई ऐसा होना चाहिए हमारे देश में। लेकिन आजादी के बाद टाइमिंग सही नहीं थी।
आप याद रखिए, ये उस टाइम, उस दौर की बात हो रही है, पोस्ट पार्टीशन वायलेंस चल रहा था, प्रिंसली स्टेट्स कह रहे थे कि नहीं भैया हम तो तुमसे ब्रेकअप करके हम तो अपना ही देश बनाएँगे। उस समय ऐसा एक यूनिफॉर्म लॉ लाना ऑब्वियसली देश के लिए सही नहीं था, तो इसको बाद के लिए पोस्टपोन कर दिया गया। अंबेडकर ने यह कहा था कि UCC अगर भले ही बने, इसको ऑप्शनल बनाना चाहिए। And I quote him, It is perfectly possible that in the future Parliament may make a provision by the way of making a beginning that the code shall apply only to those who make a declaration that they are prepared to be bound by it, so that in the initial stage the application of the code may be purely voluntary. ये उन्होंने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट 1948 में कहा था। अब नेहरू मानते थे कि UCC लाने का जो पहला स्टेप है वो है एक हिंदू कोड बिल पास किया जाए, क्योंकि वो जानते थे अपनी पॉपुलैरिटी का इस्तेमाल करके वो एक हिंदू रिफॉर्म ला सकते हैं। अब नेहरू अपनी पॉपुलैरिटी के बावजूद भी ये पूरा रिफॉर्म तो नहीं कर पाए, लेकिन चार अलग-अलग लॉज जरूर आए। 1955 में हिंदू मैरिज एक्ट, 1956 में हिंदू सक्सेशन एक्ट, 1956 में ही Hindu minority and guardianship act and 1956 Hindu adoption and maintenance act. और इन एक्ट्स में हिंदू को इस तरीके से डिफाइन किया गया था कि हिंदू यानी वो सारी कम्युनिटीज जो मुस्लिम, पारसी, क्रिश्चियन, ज्यू या ट्राइबल नहीं है। तो बेसिकली नेहरू ने एक ही साथ सिख, जैन, बुद्धिस्ट फैमिली लॉज को भी काफी हद तक मॉडर्नाइज कर दिया गया था। And we should be thankful also for that, क्योंकि हमारे रिलीजन को काफी मॉडर्न, काफी प्रोग्रेसिव भी इसीलिए देखा जाता है। मकसद उस टाइम यह था कि बाकी फैमिली लॉज भी ये देखें, धीरे-धीरे अपने आप को मॉडर्नाइज करें, एक कॉन्वर्सेशन अपने अंदर शुरू करे, जिससे आर्टिकल 44 जो चाहती थी वो खुद ही वॉलंटरीली या कंसल्टेशन के साथ हो, उसको जबरन ठूसा नहीं जाए। अब ये काफी हद तक फेलियर्स भी है बहुत कम्युनिटीज की, उन्होंने ये कॉन्वर्सेशन आगे नहीं किया, वो अपने आप को मॉडर्नाइज नहीं करने गए, और इसीलिए आज ये पॉलिटिकल पुश आ रहा है, ये एक पॉलिटिकल मुद्दा बन गया है। लेकिन सवाल, जिससे पहले कि हम उत्तराखंड पे आए, एक छोटा सा सवाल और बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि क्या Uniform Civil Code अपने ओरिजिनल फॉर्मेट में पॉसिबल है या नहीं है इंडिया में? फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट जज दीपक गुप्ता क्या कहते हैं? जस्टिस दीपक गुप्ता कहते हैं, I am in favour of uniform civil code but it must be well thought out. क्योंकि वो कहते हैं कि इंप्रेशन जो आज है ना कि अगर कोई मुस्लिम पर्सनल लॉ है, मुस्लिम लॉ है वो खराब है और हिंदू लॉ है तो वो अच्छा है, और इसी पर पॉलिटिक्स की जा रही है। लेकिन ऐसा है नहीं, क्योंकि प्रॉब्लम्स हर, हर रिलीजन, हर लॉ में है। संजय घोष जो कि सीनियर एडवोकेट है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में, वो कहते हैं कि अगर बाय UCC, अगर आपका मतलब है कि आप एक लॉ बनाना चाहते हो जिसमें जेंडर पैरिटी हो, क्योंकि मेन और वुमेन के बीच में ये सारे जो पर्सनल लॉज हैं, फैमिली लॉज हैं, उसमें बहुत ज्यादा इनइक्वालिटी थी। अगर आप जेंडर इक्वालिटी लेना चाहते हो, आई एम फॉर इट। लेकिन अगर आप आर्टिफिशियली एक मेजॉरिटी कम्युनिटी का लॉ लाना चाहते हो जिससे डाइवर्सिटी और नुआंस इंडिया में खत्म हो जाए, तो फिर मैं इसके अगेंस्ट हूं, क्योंकि देश का पहले ही बंटवारा हो चुका है ऐसी चीजें करके, और फिर से बंटवारा हो जाएगा। तो यह बात समझना जरूरी है कि Uniform Civil Code अपने आप में कॉम्प्लिकेटेड इशू है। क्यों? अरे आप दूसरे मजहब छोड़िए, दूसरे कम्युनिटीज छोड़िए, कास्ट छोड़िए, हिंदूज के अंदर भी ये एक यूनिफॉर्म लॉ नहीं है। इसका एक बहुत ही इंटरेस्टिंग उदाहरण है हिंदू मैरिज एक्ट के सेक्शन 5 के तहत सगोत्र मैरिज बैंड है। लीगली इसका मतलब यह है कि दूल्हे के साइड से 5 पीढ़ी तक और दुल्हन के साइड तक 3 पीढ़ी तक कोई कॉमन एंसेस्टर नहीं हो सकता है। लेकिन साउथ इंडिया में आप देखोगे कि काफी ये कॉमन है, क्योंकि सदर्न स्टेट्स में अंकल और नीस के बीच में शादी होता है और वो भी छुप छुपा के नहीं, धूम धड़ाके से होता है। माने बेसिकली जिस शादी से हरियाणा के खाप पंचायत में आग लग जाए, लोग लठ लेकर बाहर आ जाए, वही चीज आंध्र प्रदेश में धूमधाम से मनाई जाती है और वो भी लीगली मनाई जाती है। इसको लीगल सैंक्शन दिया गया है क्योंकि हिंदू मैरिज लॉ के सेक्शन 5 के तहत यह एक्सेप्शन मौजूद है कि रीत रिवाज के चलते अगर यह शादी होती है तो इसे होने दो, इसे लीगल सैंक्टिटी दी जाएगी। और देखिए यूपी में हिंदू एग्रीकल्चरल लैंड इनहेरिटेंस का लॉ अलग है, कर्नाटका में कुछ और है, अ, शिया कम्युनिटी इनहेरिटेंस लॉ अलग है, सुन्नी कम्युनिटी इनहेरिटेंस लॉ बिल्कुल अलग है। बहुत सारे caste based, region based differences मौजूद हैं हमारे देश में और इसी के चलते India is a diverse country. Hindu undivided family, twenty first law commission के हिसाब से यह बात साफ थी कि ये एच यू एफ को हटा देना चाहिए। इससे बहुत सारा टैक्स लॉस होता है क्योंकि ये हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली के चक्कर में टैक्स कंप्लायंस से बचने के लिए हजारों करोड़ों का नुकसान होता है स्टेट एक्सचेकर को। लेकिन इसको क्या हटाया जा सकता है? इस पर चुप्पी साधी रखी जाती है जो लोग कहते हैं कि UCC लाया जाए। तो अब आते हैं प्राइम क्वेश्चन पर कि ये Uniform Civil Code उत्तराखंड में कितना यूनिफॉर्म है, क्योंकि ये बीजेपी का एक की पोल प्रॉमिस था। याद रखिए 2014 में बीजेपी ने 3 मेन प्रॉमिसेस किए थे, 370, राम मंदिर, UCC. दो काम ऑलरेडी हो चुके हैं, तीसरे में प्रोग्रेस अब दिख रहा है क्योंकि मई में 2022 में उत्तराखंड में जब सरकार आई, उन्होंने जब अपनी सरकार बनाई वहां, आ, पुष्कर धामी ने, तब उन्होंने 5 member committee led by former Supreme Court जज जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई की एक लेजिस्लेशन बनाया जाए जिससे UCC लागू किया जाए उनके स्टेट में। और उत्तराखंड को देख के बाय द वे आज जैसे हम बात कर रहे हैं, दो और बीजेपी स्टेट्स मध्य प्रदेश और गुजरात में भी ऐसी कमिटीज इनिशिएट की गई हैं फॉर फॉर्मुलेशन ऑफ UCC इन दो स्टेट्स। ये इंडिविजुअल स्टेट्स इसलिए कर सकती हैं क्योंकि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन का सेवेंथ शेड्यूल है वो इंपावर करता है कि स्टेट या सेंटर ऐसी चीजों पर लेजिस्लेट कर सकती है जो कि फैमिली लॉ से रिलेट करती हैं। तो उत्तराखंड का एग्जांपल लेते हैं। सबसे पहले तो UCC इसलिए नहीं है क्योंकि ट्राइबल कम्युनिटीज को एग्जेम्प्ट कर दिया है। ट्राइबल कम्युनिटीज करीबन 3% उत्तराखंड की पॉपुलेशन है और उनको सेक्शन 2 के तहत बोला गया है nothing contained in this code shall apply to the members of any scheduled tribes within the meaning of clause 25 of article 366 read with article 142 of the Constitution of India and the persons and groups of people whose customary rights are protected under part 21 of the Constitution of India. Tribals हट गए। दूसरा exemption, नो टैंपरिंग, और ये चीफ मिनिस्टर ने खुद कहा है, no tampering with customs of any religion, caste, sect. तो बेसिकली अगर चाइल्ड मैरिज की प्रथा है तो क्या, जैसे राजस्थान में बहुत ही कॉमन है वैसे, तो क्या उस स्टेट में चाइल्ड मैरिज की जो प्रथा है वो कंटिन्यू रहेगा? ये UCC कहां से हुआ? Exemption number 3, Hindu undivided family. अब ये तो सेंट्रल लॉ है और हजारों करोड़ों रुपए इसके चक्कर में लॉस भी होता है। अब ये तो सेंट्रल लॉ है तो स्टेट कुछ कर नहीं सकता है, तो कन्वीनियंटली इसको भी इग्नोर कर दिया गया है। तो एचयूएफ जारी रहेगा उत्तराखंड में भी। Exemption number 4, degree of prohibited relationship. जैसे हमने अभी बात किया था हिंदू मैरिज एक्ट के अंदर कि भैया अगर आपका डिग्री नहीं है तो आप शादी नहीं कर सकते हो, लेकिन इसमें एग्जेम्पशन होता है और हिंदू मैरिज एक्ट में यह एग्जेम्पशन दिया रहता है और UCC आप ला रहे हो, लेकिन ये जो एग्जेम्पशन दिया हुआ है इसको आप कंटिन्यू कर रहे हो, क्योंकि फिर इसमें तो प्रॉब्लम हो जाएगा ना, क्योंकि 90% तो आपका स्टेट हिंदूज ही हैं, तो इसमें ऑपोजिशन हो जाएगा, आपने यहां भी एग्जेम्पशन दे दिया। Exemption number 5, members of the LGBTQ community, उनको भी आपने अलग कर दिया, उनको आप इंक्लूड कर सकते थे और प्रोग्रेसिव बना सकते थे। जेंडर न्यूट्रल टर्म्स है, पार्टनर्स का इस्तेमाल किया गया है, लेकिन जहां तक लिव इन रिलेशनशिप की बात है, a relationship between man and a woman who cohabit in a shared household through a relationship in the nature of marriage, तो यहां भी एग्जेम्पशन है, तो काफी एग्जेम्पशंस हैं। अब इसको UCC पूरे में तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन progressive स्टेप्स बिल्कुल हैं। 90% ऑफ पॉपुलेशन हिंदूज हैं। आप ये भी बोल सकते हो कि 1995 के लॉज फॉर हिंदूज वो काफी अच्छे थे, तो इसके लिए आपको UCC लाने की जरूरत क्या थी? देखते हैं, पहले पॉजिटिव देख लेते हैं फिर नेगेटिव में आते हैं। सबसे पहले तो legal recognition of children born out of wedlock. ये जो ये जो घिनौनी चीज थी ना पहले, ये इलेजिटिमेट चिल्ड्रन, हाँ, बास्टर्ड चाइल्ड, जिसको लॉ में कोई उसकी हैसियत नहीं होती है, अब personal law specially pertaining to inheritance, illegitimate का कोई वजूद ही नहीं। Child born out of wedlock, in wedlock does not matter, उसको वही लीगल रिकॉग्निशन मिलेगा। और जहां तक इनहेरिटेंस की बात आई तो out of wedlock, in wedlock कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सेम राइट्स होंगे। गुड पॉइंट और progressive point number 2, prohibition of bigamy and polygamy. Section 4 साफ साफ कहता है that boss neither party has a spouse living at the time of marriage. साफ साफ लिखा है, तो भैया आपका या तो बिगमी नहीं हो सकता है, पॉलीगमी नहीं हो सकता, you can be only married to one person. और मिनिमम एज ऑफ मैरिज अभी तक एटलीस्ट यहां तो अगर एक्सेप्शन है तो दूसरी बात है, लेकिन 18 इयर्स एंड 21 इयर्स ही रखा गया है for girls and boys. Positive point number 3, registration of marriages. कम से कम अगर आप इसको अच्छी तरीके से अप्लाई करोगे तो इसमें जो झूठ और फरेब होता है वो रुक सकता है। मैरिज आपको रजिस्टरी कंपलसरी रजिस्टर कराना पड़ेगा regardless of any other existing laws and customs. बोला तो यही गया है, लुक्स गुड ऑन पेपर, और आपको मैरिज के 60 डेज के अंदर आपको रजिस्टर कराना पड़ेगा, नहीं तो फाइन लगेगा आपके ऊपर। डिवोर्स प्रोसीडिंग्स भी काफी प्रोग्रेसिव बना दिया गया है। Men and women have been given similar rights. भाई अगर आदमी हो या औरत हो उसके राइट्स इक्वल हैं जहां तक डिवोर्स की बात है। और इनहेरिटेंस को लेकर काफी डिटेल में इस, बिल में बात की गई है। Equal property right for sons and daughters across all classes. और जैसा पहले भी बोला, इलेजिटिमेट चिल्ड्रन हो, अडॉप्टेड चिल्ड्रन हो, चिल्ड्रन बॉर्न थ्रू सेरोगेसी हो, असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी हो, कुछ फर्क नहीं पड़ता है। बच्चा आपका बच्चा है, इनहेरिटेंस राइट उसके उतने ही होंगे। और अगर अगर किसी की मृत्यु हो जाती है बिना किसी विल को छोड़े हुए, तो यह बिल गारंटी करेगा इक्वल प्रॉपर्टी राइट्स स्पाउस को, चिल्ड्रन को, पेरेंट्स को, जो कि पहले एक प्रॉब्लम था जहाँ तक इनहेरिटेंस राइट्स की बात हो। तो यहाँ प्रोग्रेसिव स्टेप्स बिल्कुल लिए गए हैं, लेकिन प्रॉब्लम यह आता है कि UCC के नाम पर आप अथॉरिटेरियन अंकल बनने की कोशिश करते हो, और आप जब स्टेट ना आपके बेडरूम में घुसने की कोशिश करता है तब से प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। अब procedure for live in relationships देखिए, और इसके वजह से काफी इसको <laughs> काफी क्रिटिसिज्म हुआ है, हँसी भी आती है, दुख भी लगता है कि क्या हो रहा है हमारे देश के साथ। अगर आप एक प्रोग्रेसिव लेजिस्लेशन लाने की कोशिश कर रहे हो, Uniform Civil Code लाने की कोशिश कर रहे हो, राइट्स देने की कोशिश कर रहे हो लोगों को, तो उसके ऊपर स्टेट को अंकल क्यों बना रहे हो? क्योंकि उत्तराखंड में अब relationship has been defined, a live in relationship has been defined as a relationship between man and a woman who cohabit in a shared household through a relationship in the nature of marriage. Hindi में बोले तो लिव इन रिलेशनशिप को शादी की बराबरी दे दी गई है। तो अगर आप कभी जिंदगी, एडिटर तेरा तो नहीं होगा, अगर आप कभी भी सोच रहे होगे कि आप लिव इन रिलेशनशिप में रहते हो तो शादी से भी ज्यादा प्रॉब्लम्स आ गई हैं। सेक्शन 378 साफ साफ लिख देता है कि partners in a live in relationship, माने अगर आप इस स्टेट में रहते हो, चाहे आप डोमिसाइल रेजिडेंट हो या नहीं उत्तराखंड का, उस, उस, उससे मैटर नहीं करता है, आपको एक statement of live in relationship देना होगा उस जगह के रजिस्ट्रार को। अब जब ये रिलेशनशिप खत्म होगा तो आप एसएमएस करके या गुस्सा में फोन करके आप रिलेशनशिप नहीं खत्म कर सकते हो, आपको रजिस्ट्रार को भी बताना पड़ेगा कि आपका रिलेशनशिप खत्म हो गया है। और इसीलिए कहते हैं कि भैया जब स्टेट या सरकार आप बिग बॉस बन जाए, सास बहू मैंने आपके मैंने पापा ही बन जाए। अब जब आपने ये एप्लीकेशन दिया रजिस्ट्रार को, अब वो रजिस्ट्रार इसे officer in charge of the local police station वहाँ भेजेगा। आपका रिकॉर्ड रहेगा कि भैया आप लिव इन रिलेशन, माने पाप कर रहे हो ना आप, तो आपका रिकॉर्ड रहेगा। अगर इन केस में कोई भी बॉय या गर्ल 21 इयर्स ऑफ एज से कम हो, माने 18 इयर्स एडल्टहुड गया तेल लेने, अगर आप 21 इयर्स से कम हो तो आपका कॉपी ऑफ डिक्लेरेशन पेरेंट्स और गार्जियन को भी भेजा जाएगा, बताया जाएगा देखिए ये सब क्या कार्य कर रहे हैं, छी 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 छी। फिर रजिस्ट्रार एक इंक्वायरी करेगा, समरी इंक्वायरी करेगा कि भैया ये रिलेशनशिप किसी प्रोहिबिटेड कैटेगरी के अंडर तो नहीं आता है। आप समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ, कौन सी प्रोहिबिटेड कैटेगरी है कि वो कहीं बंदा या बंदी कोई और मैरिड या कोई और रिलेशनशिप में नहीं हो, माइनर नहीं हो, या कोई फ्रॉड नहीं या मिस रिप्रेजेंटेशन नहीं कराया गया हो। आप समझ रहे हैं कि पुलिस किस तरीके का चेक करेगी। मजे की बात यह है लॉ के अंदर यह लिखा हुआ है कि अगर आपका कस्टम ही ऐसा है, आपके कस्टम में ही है कि भैया आप रिलेशनशिप रखते हो, आपकी प्रथा चली आ रही है, तब, और ये पब्लिक पॉलिसी और मोरालिटी के खिलाफ नहीं है, तब पुलिस को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो बेसिकली सिस्टम चाहे जिसे अलाउ करेगी और जिसके पीछे पड़ना चाहेगी उसके पीछे पड़ जाएगी। रजिस्ट्रार 30 दिन में डिसाइड करेगा आप लिव इन रख सकते हो या नहीं। ये इन्फॉर्म की बात नहीं है, आप परमिशन लोगे स्टेट से कि आप किसी के साथ लिव इन रह सकते हो या नहीं रह सकते हो। ये कितना रिग्रेसिव है आप इस बात से समझ लीजिए कि सितंबर लास्ट ईयर में सुप्रीम कोर्ट में एक गुहार लगाई गई थी कि सेंटर कुछ rules and regulation and guidelines बनाए live in relationship and partners के लिए। उस समय chief justice of India D Y Chandrachud ने कहा यह हेयर ब्रेन्ड आइडिया है, ये बकवास मेरे यहां से ले जाओ, और फाइन भी लगाया था पिटिशनर्स के ऊपर कि ऐसे बकवास पिटिशन तुम सुप्रीम कोर्ट में ला रहे हो। आज वही हेयर ब्रेन्ड आइडिया, वही बकवास आज लॉ बन रहा है। अगर आपने एक महीना लिव इन कर लिया और रजिस्ट्रार को स्टेटमेंट नहीं दिया तो आपको 3 महीने का जेल, 10,000 रुपए का फाइन लग सकता है। और अगर आपने स्टेटमेंट फॉल्स दिया, कोई उसमें फैक्ट गलत दे दिया, तो आपको 3 महीने की जेल टर्म, 25,000 का फाइन। और अगर रजिस्ट्रार से आपके पास नोटिस आया कि आप लिव इन कर रहे हो, आप अपना एक्सप्लेनेशन दो और आप सबमिट नहीं करते हो, तो 6 महीने की जेल, 25,000 का फाइन। ये सब लिव इन रिलेशनशिप्स के लिए हो रहा है। यहां लॉ एंड ऑर्डर की धज्जियां उड़ी पड़ी हुई हैं, वुमेन सिक्योरिटी की धज्जियां उड़ी पड़ी हुई हैं, लेकिन आपने लिव इन रिलेशंस को एक ऑलमोस्ट सेमी क्राइम बना दिया है। जहां तक All India Muslim Personal Law Board की बात है, जो मुस्लिम लीडर्स हैं वो कह रहे हैं दूसरे हाथ तक यहां criminalisation of Muslim personal law हो रहा है। जो existing Muslim personal law practices हैं, चाहे सही हो या गलत हो, दैट्स अनदर डिबेट, लेकिन जहां तक हलाला की बात हो, इद्दत की बात हो, ट्रिपल तलाक की बात हो, इनको क्रिमिनलाइज कर दिया गया है, लेकिन नाम नहीं दिया गया है। ए I am I am के लीडर ओवैसी कहते हैं कि ये एक टूल है, बीजेपी अपनी पॉलिटिकल प्रोपेगेंडा चला रही है, इलेक्शन से ठीक पहले इसको लाया गया है जिससे इस मुद्दे को भुनाया जाए और वोट्स अपने पास लाया जाए। All India Muslim Personal Law Board के स्पोक्स पर्सन सईद कासिम रसूल इलियास कहते हैं कि भैया हम तो इसके खिलाफ हैं, क्योंकि ये हमारे देश की जो डाइवर्सिटी है, जो हमारे देश में डिफरेंट रिलीजन है, कल्चर है, लैंग्वेजेस है, जिसे हमने एक्सेप्ट किया है, उसको अटैक करती है, इस डाइवर्सिटी को डैमेज करने की कोशिश करती है। क्योंकि उनका यह मानना है कि ये एक मेजोरिटेरियन पॉइंट ऑफ व्यू है, आपने अपने लॉज बनाए हैं, वो आप अब हमारे ऊपर थोप रहे हो, हमें बोल रहे हो कि जबरन हमें यह मानना ही होगा। एग्जेम्पशन अगर आप ट्राइबल्स को दे रहे हो तो आप कुछ कम्युनिटीज को भी दे सकते थे, लेकिन आप दे नहीं रहे हो क्योंकि आपका एजेंडा कुछ और है।
DESHBhakt पे हमारा यह मानना है कि हमें चाहिए तो जरूर Uniform Civil Code, इसमें कोई दो राय नहीं है दैट जो आ, हमारी जो कॉन्स्टिट्यूशन है, हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन के फाउंडर्स थे, उन्होंने भी Uniform Civil Code चाहा था, उस समय वो कर नहीं पाए थे, इसीलिए directive principles of state policy में रखा था। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन यह भी कहता है that states can only, and I quote, endeavour to achieve a common code through citizens rather than enforce it. तो चेष्टा होनी चाहिए, माने हथौड़ा मार के आप ठोक नहीं सकते हो। इंप्लीमेंटेशन ऑफ द UCC बोला जा रहा है कि एक और जो चैलेंज है वो ये है कि it violates the fundamental rights guaranteed by the constitution. अगर आर्टिकल 25 बोल रहा है that I have a freedom to profess and practice my religion, article 29 बोल रहा है I have a right to distinct culture, और ये मेरे कल्चर का एक हिस्सा है, तो आप इसको कैसे मेरे ऊपर थोप सकते हो। साथ ही साथ और भी कॉम्प्लिकेटेड इश्यूज हैं, नागालैंड मिजोरम के अपने कल्चरल प्रैक्टिसेस हैं, उनको आप यूनिफॉर्म कैसे बनाओगे। तो अगर आपका उद्देश्य था नेशनल इंटीग्रेशन करना कि भाई एक कस्टम बनाया जाए, एक देश हो, तो फिर तो आपको लोगों को साथ में लाकर उनके साथ बातचीत करके एक कंसेंसस करना था। लेकिन यहां तो कुछ और ही कर रहे हो, क्योंकि एक स्टेट में शुरू किया फिर दूसरे तीसरे स्टेट में ये इन्फोर्स होने लगेगा एक मेजोरिटेरियन पॉइंट ऑफ व्यू। अगर डिस्क्रिमिनेटरी प्रैक्टिसेस अगेंस्ट वुमेन आपको अटेम्प्ट करना था और उसको एंड करना था, जो कि एंड करना चाहिए, तो आप पहले वो पर्सनल लॉज को अटैक करते जहां वुमेन वर बीइंग सप्रेस्ड। इसीलिए लॉ कमीशन का भी यही कहना था कि सबको एक साथ लाओ। ये जो, अ, जो, अ, इंटरपर्सनल लॉज हैं, फैमिली लॉज हैं, जहां वुमेन आर बीइंग सप्रेस्ड, पहले उसको अटैक करो, एक कंसेंसस बिल्ड करने की कोशिश करो, नहीं तो पॉलिटिक्स होगा जैसा कि हो रहा है। लेकिन यह बात भी सच है कि जहां तक बहुत सारी कम्युनिटीज हैं, उन्होंने अपने आप को मॉडर्नाइज करना नहीं ठीक समझा, अपने अंदर एक डिस्कशन लाना नहीं ठीक समझा, अपने आप को मॉडर्नाइज करना नहीं ठीक समझा, जिसके वजह से आज ये एक हॉट पॉलिटिकल मुद्दा बन गया है उत्तराखंड में, और उसके बाद मध्य प्रदेश में, उसके बाद गुजरात में, और अब तो बात आसाम की भी आ रही है। तो जो तीन बड़े प्रोमिसेस थे, 370, राम मंदिर और UCC, अब धीरे-धीरे लग रहा है कि 2024 इलेक्शंस जैसे जैसे आ रहा है, UCC का मुद्दा एक बहुत बड़ा मुद्दा रहेगा हमारे इस बार के इलेक्शंस में।